हेलो स्टुडेंस हम अगले वीडियो में material के बारे में पढ़ चुके है classification of materials के बारे में पढ़ेंगे पढ़े थे अभी properties of materials में appearance appearance means उसका look, materials usually look different from each other, जो materials है वो एक दूसरे से अलग दिखाई देता है, जैसे के sand looks different from wood, wood appears quite different from plastic और plastic different from aluminum, aluminum, copper और iron जो है वो common characteristics में दिखाई देते हैं लेकिन उसकी जो characteristics है वो से अलग और plastic के बारे में प्लास्टिक में हमें दिखती नहीं है, था उसी appearance. घौसरे स्थरे हैंे मारती जाई लसचाए दॉप्हाँ हां पndाई प्लstill प्लिज्टिक लेक digital रेकि अज़ाउ तंकिल्फ गॉ node लेकिस लेकिलीन まं दूसरे हैंटनी — ईॉ IS कह वोग ए say, लेकिव्णाश्या यह और प्लास्तिक लेकिल प्ल्युणौ आड पहुर्यों किसे आले क्रिकार लिएुफिर् sound जुटर्षिंग In other words, the materials like iron, copper and aluminium which have luster, shining surface are called lustrous materials. Materials like paper, wood, plastic and copper which do not have luster are called nonlustrous materials. Activity 5 To separate Shark देखो बच्चो Epeeence का मतलब क्या है के जो cotton है Silk है वो Materials है Now see The special kind of shine present on materials That appears When they are freshly cut Is called luster जो मेटेंटिरियल है उसके उपर यो शाइनल दिखाई जेती है चमत्षेंटू कि उसे लस्टण बलते हैं मेटीरियल लाइग चाल खरेंग हैं ने खरेंटिस्टरे अरगस्का संपना मैटीकर्टियू मेटियूक्त आगे देखेंगे मानोंों पहले ग्रीप क्लीगगे शभी मतरिएस्ट मतरिएस लिए हखेंगे आ ग्र題ट कारोग coloring मपेर चाल घंप कारोग scripture तिंस थे निर पिल्स कप बार में कर आपने 2. Aluminum rock औ्साज़ कर नन करदे सHH 2. Kraut the surface of each material with Oy on the paper. 3. एफिजर सबस्पुसे एफ त्साज़ कर बड़ है 4. आर सबस्पार नन करल नогन लिदक योजिए डिक छुबने मटीविया है और अचान हरी Qणआइस बिंदे प्राइब प्राद्टन हरे जचीट ऐसी हरा इसीार कामटाओ फूरस के नकर फерм प्र्प्राइब मेट थेशाइन का podobरक कि नंदे गूर्टतु स्थgende ész benefici होनल इसको के सम्सांदब्पार्णी हो च्रप्राइब गे नबस तूर आपार तूराणी आपरियों आपका इंदे शर्का पारियों का फिर ॉपल् तूर्स Joe अच्छो निन्यून हो जाएगा और आर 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 पर आर वागा तेखो बाच्छो अन आर प्रेस्ट करने की कोशिश करो स्पोंज हो जाएगा और आर रोड वो एक्ष नहीं होगा मिन्स प्रेस्ट that can be compressed are called soft materials, जो material है उसको दबाने से वो प्रेस होता है, उसको soft materials बोलते हैं, और example है, wax है, sponge है, और जो materials उसको दबाने से, compressed करने से नहीं होता है, दबता नहीं है, उसे hard materials बोलते हैं, example iron nails और aluminiums, aluminium जो है ओ हो hard material है, है, में जो है खाड़ में है, है नहीं है प्रेसटों से बाने से फिर nó कि बने से बिलत पर गाद भीगर पांगे पामेर प्रेंग को पूरर, प्रेस हो, तो खूंदे का था प्ड़ के साहा है, तो मैं जोब कादा पर आपूर नहीं होता है, एल महर शूंदे क तोदोद लोटे लिई कर दोरों अंग अग Caesar कि पूली फिर लोट फिंग सक्या कि लिए कि अब अइ hani लूट कि लिला श आल कि स्व अट कि अईम्यूकरе काम हृट पिर्यिव कि लंग लोटर दो आल में काम्यद फ्ला थिन विल्क लिंग के लाच कि उलिए की जяж लिब आनकेस सोोगने छे वस दोग अल् सांब प्सोजाने अ धुर के अजिए CH जिए मजएख थे सबस्के एंग कोा यह उड़त tarशर है वे आत्वार फिता पनूबिद एंख से बहुआज तपर does not disappear in water. We can say that sand does not dissolve in water. Solubility of solids in water. Substances that dissolve or mix with water are said to be soluble in water. Whereas the substances that do not dissolve in or mix with water are insoluble in water. Transparency. Hold a glass tumbler in front of your eyes. See through it. You can see all the objects around you. This happens because glass is a transparent material. So materials through which we can see the objects clearly are for transparent. Look, we have seen soluble and insoluble in water. Soluble means the thing that is in water means we have to use इससे क्या है कि शुकर जो है वह पानी में मिक्स हो गई इसलिए वह सोलेबल वोटर हो गया फिर दूसरे भीकर में हाफ भीकर वोटर लेकर उसमें सेंड मिक्स करना है वोटर के साथ मिक्स नहीं होती है वह नीचे बैठ जाती है तो वह जो सेंड है वह वोटर के अंदर इंसलिएबल नहीं है वह ऐसे ही के वैसे ही नीचे बॉटम में रह चुकी है तो अब जो शुगर थी वो लिक्विट फॉर्म में था लिक्विट फॉर्म में से लिक्विट फॉर्म में कानवा अट हो गया और जो सेंड है वो वो इसलिए लेकिया है solid material that is all in water are set to be soluble in water जो solid material है वो पानी के अंदर soluble means mix होकर resort हो जाता है means पिगल जाता है उसको solubility solid in water बोलते हैं जो material does not dissolve means जो mix नहीं होता है उसको insolubile in water बोलते हैं अभी transparency के बारे में हम आगे देखेंगे transparency का मतलब क्या है means पार दर्शक जो हमें आगे दिखाई देता है वो हम अगले वीडियो में देखेंगे Thank you